विद्यालियों की बदहाली और बच्चों की भविश्य के साथ खिलवार की तस्वीरे तो आपने बहुत देखी होगी नेकिन आज हम आपको विद्याले की एक ऐसी तस्वीर से रूबरू कराएंगे जिसे देखकर आपकी कलपना भी कुंठित हो जाएगी जो यहां बच्चों की जिंदगी और उनके भविश्य के साथ हो रहे खिलवार की भयानक तस्वीरे उतरप्रदेश के गौंडा जुले से निकल कर सामने आई है जहां प्राधमिक स्कोल में बच्चों को मौत के साउय में शुक्षा ग्रहन करनी पड़ती है और वो भी बिना शुक्षक के शुक्षा प्रदान की जाती है सरकारगरी बच्चों के उज्वल भविश्व के सपनों को सवारने के लिए शिक्षा व्यवस्था पर करोड़ों रुपे खर्च कर रही है और विध्यालेओं की व्यवस्था फुस्तुधादे के लिए काया कल्प जैसी यूचना चला रही है खूफबड़ों और खूफबड़ों के सपने को साकार करने के लिए अनेकों कारिक्रम भी जणजण तक पहुचा रही है लेकिन इन सब के बावजूद आज भी बहुत से प्राधमित विध्याले ऐसे हैं जो बदहाली के आसु बहार है क्यूब करन लका सिरिवास तो रिटायर हुई है तब से कुई है दो बच्चे और बच्चों की संख्याया तो यहां तो इस्तिती एं विध्याले की स्थिति यहीं है कि यह पूरी बिल्डिंग भी जर्जर है और यहां कोई व्यवस्था सुधा नहीं है प्रदेश सरकार की काया कल्प जैसी तमाम योचनाव को आख दिखाती है पूर्डा जुड़े के पूलिस लाइंगी है जो अपरातमिक विद्धाले पूरी तरह से जर्जर हो चुका है ज उन्हें मौत के साय में चीना पड़ता है प्रातमिक स्कूल के बिल्डिंग भवन की छत और दिवालों के साथ की पर्ष्ट पर गंदगी कामवार है सौचाले तूटे पड़े हैं और ना ही पानी की कोई विवस्था है जुसका रंट पढ़ने वाले बच्चों खुले में स इतना ही नहीं बच्चों अपने भविष्ट के अंधुकार को दूर करने के लिए स्कूल आते हैं थंडी गर्मी और मौत के साए का सामना करते हैं लेकिन उसके बावजूद उन्हें पढ़ने के लिए स्कूल में कोई शिक्षक उन्हें पढ़ाने के लिए नहीं है पिछले साथ सालों में एक भी शिक्षक की तैनाती नहीं हो सकी है शिक्षा मंतरी के सहारी स्कूल जलाया जुआ रहा है जुसकारण दिन बदिन स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों की संख्या कम होती जुआ रहा है इस तरह देश के भविशे कहे जुआने वाले बच्चों के भविशे को बर्बाद क्या जुआ रहा है। महीजले के हुकुमरानों के कार्याले और आवास विध्याले के मह जचरंद कतम की दूरी पर ही पड़ता है। लेकिन मौत को दावत दे रहा जर्जर विध्याले और बच्चों का बरबाद हो रहा भविश्या, हुकुम रानों के कोई परक उनको उससे नहीं पढ़ रहा क्योंकि इसमें पढ़ने वाले सभी बच्छे गरीब परिवार से आते हैं जरजर विद्यालियों की लिश्ट हमारे पास आई है इस बार लगभग 565 विद्याले पूरे जन्पद में जाजर थे इनमें से 255 विद्यालियों का मुल्यांकन आ गया है जिनका दोस्तिकरण निलामी के बाद दोस्तिकरण इस साल कराया जाना है दोस्तिकरण के बाद जो पैसा बचता है वो समसी के खातिन जमा करा दिया कि वह पाइंट के जाए रही हो लेकिन इस वक्त हम मौझूद है प्रात्मिक विद्ध्याले पुलिस लाइन पे और हमारे पीछे देख सकते हैं ये विद्ध्याले है नगरी चेतर में हैं लेकिन इसकी जरजर हालाद की जो तस्वीर आपको दिखाएंगे सायद आप देखकर खुद हैरत में पढ़ जाएंगे कि ये नगरी चेतर का प्रात्मिक विद्ध्याले है जो आप साथ पर उससे देख सकते हैं इस वक्त में मौझूद हूं क्लास रूम में और नीचे कितनी गंदगी भरी हुई है और साथ ही साथ आप देख देख देखें इते और पत्थरों का जो है एक यहां पर अंबार लगाया गया हुआ है सुरूम का दरवाजा है पूरी तरीके से सर चुका है और यह बदहाली की एक ऐसी तस्वीर है कि जिसे साथ ही कोई तस्वीर निकल कर देखने को बिले ब्लैक बोर्ड भी इसी क्लास में मौझूद है इसी के साथ साथ हम आपको दिखाना भी चाहेंगे कि यहां पर जो बच्चों के लिए सौचाले की ब्यवस्था की गई है वो किस हाल में है वो आप तस्वीरों में साथ तोर से देख सकते हैं कि बिद्याले में सौचाले तो बना है लेकिन उसमें न कोई टोटी है न कोई ना कोई इस तरीकी की ब्यवस्था है पूरी तरीके से क्लॉड पड़ा हुआ जैसे कि आप देख रहे हैं जहां ये बिद्याले जरजर और बदहाली की जहां आसु बहा रहा है वहीं पिछले चार-पांच सालों से यहां कोई एक सिच्छक की तैनाती नहीं हुई है और एक सि इसे खर्च करती है लेकिन उसके बावजूद भी अगर ये तस्वीर निकल कर सामने आती है तो अपने आप में हैरान कर देने वह लिए तस्वीर है अब देखना होगा कि इस बदहाली के आसु बहारा विद्याले के लिए संबंदित आधकारियों पर सरकार कब और कैसी कार हुआई करती है एमकेन न्यू चैनल के लिए गोंडा से तुफाइल खान